हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार। अगर मैं आपसे कहूं कि पृथ्वी पर डायनासोर के पहले भी विशालकाय शिकारी रहा करते थे तो शायद आपको जानकर आश्चर्य हो, लेकिन यह आश्चर्य तब और भी अधिक होगा जब मैं आपसे कहूं कि इस शिकारी के जीवाश्म जो लगभग 280 मिलियन वर्ष पुराने हैं, ये हमें मिले। और ये जो आकार बताया गया कि एक सपाट Toilet Seat के आकार के समान इसका सिर हुआ करता था, ये काफी जानने में रोचक है और हमारे लिए महत्वपूर्ण भी है। तो आइए सबसे पहले खबर पर नजर डालते हैं और चर्चा करते हैं इस बारे में कि जो जीव हमें मिला है ये एग्जैक्टली है क्या। तो विशालकाय सैलामेंडर, अर्थात वो जीव जो छिपकली के समान दिखाई देते हैं, उसका ये जीवाश्म है। दो फीट के आसपास इसके सिर का आकार बताया जा रहा है, जो इसके जीवाश्म को देखकर हमें ज्ञात होता है। पीछे दी गई इस इमेज को जरा ध्यान से देखिए। ये इमेज एक सैलामेंडर की है, अर्थात एक ऐसा जीव जो छिपकली के समान दिखाई देता है। और यहां जरा आप ध्यान से देखें तो इसका जो आकार है कुछ इसी प्रकार का ये दिखाई दिया करता होगा। अब आपके दिमाग में पहला प्रश्न तो भाई ये आएगा कि सैलामेंडर्स होते क्या हैं। तो ये बेसिकली उभयचरी जीवों की, अर्थात एम्फीबियंस की लगभग 500 प्रजातियों में से एक मानी गई है। एक ग्रुप है जिसे सैलामेंडर कहा जाता है। उभयचरी जीवों में 500 जीवों के ग्रुप को ये कहा जाता है। छिपकली के समान दिखाई देते हैं, पर यहां पर एक नोटिसेबल चीज होती है कि इनके चार अलग से पैर होते हैं जिसे टेट्रापेड्स कहा जाता है। फाइन। ये जो जीवाश्म हमें मिला, सबसे पहली बात तो ये कि ये जीवाश्म आज से लगभग 280 मिलियन वर्ष पुराना है, यानी कि ये जीव डायनासोर के विकास के भी पहले के थे, जो इस डिस्कवरी को खास बनाता है। जहां आप पाएंगे कि डायनासोर के विकास होने से पहले बेसिकली 40 मिलियन वर्ष तब के समय इन जीवों का बेसिकली वर्चस्व हुआ करता था। और यह बताया जा रहा है कि ये जो जीव हैं, ये जीव एक विशेष काल में पाए जाते थे, एक विशेष समय पर जो है इनका अस्तित्व रहा करता था पृथ्वी पर। और ये जो काल है ये कहलाता है पर्मियन काल। इस काल के बारे में मैं अभी से कुछ समय बाद आपसे चर्चा करूंगा, लेकिन सबसे पहले तो आप इस बात पर ध्यान दें कि भाई ये जो जीव है ये इतना खास इसलिए हो जाता है क्योंकि इस जीव के जो शरीर के अंश हमें मिले हैं उनमें से नोटिसेबल बात यह है, जैसा मैंने आपसे अभी से कुछ समय पहले बताया कि इसके सिर का आकार लगभग लगभग 0.6 मीटर या हम कहें लगभग दो फीट के आसपास है, जो ये बताता है कि ये अपने समय का सबसे बड़ा शिकारी था।
अब अगर हम दूसरी बात पर नजर डालें कि भाई इतना बड़ा जानवर, इतना बड़ा जीव बेसिकली सरवाइव करता कहां था, तब के लिए दो बातें सामने आती हैं। सबसे पहली बात तो ये कि इसका प्राकृतिक आवास अर्थात नेचुरल हैबिटेट कहां था। तो इसका प्राकृतिक आवास बेसिकली जो बताया है हमें ज्योग्राफर्स ने, ये रहा करता होगा दलदली भूमि का क्षेत्र। और ये जो दलदली भूमि का क्षेत्र है ये आज के समय हमें जो सामान्य एरिया दिखाई देते हैं उनसे काफी अलग रहा होगा। मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि भाई डायनासोर के जीवाश्म हमें बहुत ठंडे क्षेत्रों में भी मिलते हैं। इवन उन क्षेत्रों में भी हमें डायनासोर के जीवाश्म मिलते हैं जो क्षेत्र आज के समय हिमाच्छादित हैं, जहां पे बर्फ की परत है। पर डायनासोर एक ठंडे रक्त का जीव था, और ठंडे रक्त का जीव अर्थात वो जीव जो अच्छे खासे सूर्य के प्रकाश के क्षेत्र में ही विद्यमान होते हैं, ऐसा जीव था डायनासोर। और इवन डायनासोर के साक्ष्य आपको मिल रहे हैं आज के समय हिमाच्छादित अर्थात परमाफ्रॉस्ट अर्थात वो क्षेत्र जो बर्फ से ढका हुआ है उन स्थानों पर। संभव कैसे है? तो I think आप अगर ज्योग्राफी से थोड़े भी परिचित हैं तो आप इस बात को जानते होंगे कि कॉन्टिनेंट्स ड्रिफ्ट हुए हैं, अर्थात इनकी जो जो लोकेशन है ये चेंज हुई है। अगर मैं रफली ड्रॉ करूं तो हमारी जो अर्थ है ये हम पढ़ने की दृष्टि से मानते हैं कि गोल है, बट एग्जैक्टली हम देखें तो अर्थ पर एक बल्ज है, अर्थात अर्थ कुछ इस शेप की हमें दिखाई देती है जिसे हम जियोइड कहते हैं। थोड़ा कम बल्ज है बट यस बल्ज है। और अगर हम देखें तो इस स्थान पर एकमात्र महाद्वीप हुआ करता था जिसे हम पेंजिया के नाम से जानते हैं। और ये जो पेंजिया की लोकेशन मैंने यहां बताई ये कुछ इस प्रकार से दिखाई देता था। और इसका विभाजन होने के पश्चात हम अगर इसे प्राइमोर्डियली समझें, अगर सतही तौर पर भी देखने का प्रयास करें तो हम कुछ इस तरीके से इमेजिन कर पाएंगे कि यह है भाई हमारा अफ्रीका वाला पोर्शन, यहां कहीं पर हमें दिखाई देता था जो पोर्शन, ये दक्षिण अमेरिका है, और इस तरीके से हमें दिखाई देता है हमारा भारत, और यहां कहीं पर रहा होगा ऑस्ट्रेलिया। और हमें जो जीवों के कई जीवाश्म मिलते हैं अक्सर इन स्थानों पर, वो एग्जैक्टली कुछ इस क्रम में हमें देखने को मिलते हैं। ये जो एरिया है इस एरिया में हमें कई जीवों के जीवाश्म मिलते हैं और इनमें से एक अभी हमें बताया जा रहा है जो namibia का जीव है, वो भी हमें कुछ इसी प्रकार से देखने को मिला। और ये जो स्थान आप देख रहे हैं, यहां पर जो रहने वाले जीव हैं, ये आगे चलकर फिर जो है इनका इस प्रकार से विभाजन हुआ है। पर यह चर्चा हुई उन जीवों के लिए जो उस काल में थे, लेकिन भाई पर्मियन काल का जो जीव है, ये अफ्रीका वाला पोर्शन है, ये जो है वो साउथ अमेरिका वाला पोर्शन है, यहां आप पाएंगे ये हमारा ग्रेट इंडिया है and this one is Australia. अब जरा इस बात पर फोकस करिए कि ये जो एरिया है जहां हमें अलग-अलग जीव देखने को मिलते हैं, वहीं ये जीव जो दलदली एरिया में मिलता है, ये जीव हमें आज के समय namibia के पास क्यों देखने को मिला?
तो इसका आंसर है पर्मियन काल। ये जो आपको डायग्राम दिख रहा है, इसी प्रकार से कॉम्प्लेक्स डायग्राम के थ्रू हम जो है चीजों को सिंप्लीफाइड मैनर में अपने ऑप्शनल के बैचेस में भी देखते हैं। अगर आपका ऑप्शनल ज्योग्राफी है तो डेफिनेटली आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। अब जरा ध्यान से देखिए, पर्मियन काल के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो यह वो काल था जब पृथ्वी पर भ्रंशन की क्रिया अर्थात फॉल्टिंग हुई थी। फॉल्टिंग का अर्थ है पृथ्वी जो है वो कई दरारों में टूट रही थी और उस काल में बड़ी-बड़ी झीलों का निर्माण हुआ था। और कहा यह जाता है कि इसी काल में झील में रहने वाले जीवों में तेजी से उद्विकास हुआ था, इवोल्यूशन हुआ था। आई थिंक आप परिचित हैं, और अगर नहीं है तो जान लीजिए कि पृथ्वी का इतिहास है जिस प्रकार से एक देश का इतिहास हुआ करता है, इसे हम जियोलॉजिकल हिस्ट्री कहते हैं या पृथ्वी का भूगर्भिक इतिहास कहते हैं। और ये जो भूगर्भिक इतिहास है, यहां दिए हुए स्केल से आप समझ पाएंगे कि भाई अलग-अलग समय को हम अलग-अलग नाम से जानते हैं। अगर आपने जीएस में ठीक से पढ़ाई की होगी तो आपको इस बारे में पता होगा कि भाई पृथ्वी पर कितने काल आते हैं। इसी तरीके से Archaean, pre Cambrian, Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous और पर्मियन, जिस काल की हम चर्चा कर रहे हैं। पर्मियन के बाद ट्रियासिक, जब डायनासोर की उत्पत्ति हुई, जुरासिक जब डायनासोर ने वर्ल्ड को लीड करा, और फिर क्रिटिशियस जब डायनासोर खत्म हो गया। Paleocene, Eocene, Oligocene, Miocene, Pliocene और प्लास्टोसीन एंड होमोसीन। होमोसीन अर्थात वो युग जब हम रह रहे हैं। हमसे पहले हमारे समकालिक अदर मानव के प्रकार भी थे जो खत्म हो गए। अर्थात ये सारी ही जो लिस्ट आप देख रहे हैं, इस लिस्ट के आधार पर आप समझ पाएंगे कि पृथ्वी पर अलग-अलग युग आए थे और हर युग में अलग-अलग चीजें बनी थी। जैसा अगर मैं आपसे कहूं तो एम्फीबियंस जो अभी आप देख रहे हैं, ये ओर्दोविशियन सिलूरियन के काल से ही बनना शुरू हो गए थे। पृथ्वी पर सबसे पहले एक कोशिकीय जीव आया जिसकी एक कोशिका हुआ करती थी, फिर वो बहुकोशिकीय में बदला, फिर धीरे-धीरे करके उसका एक मेरुदंड बना, अर्थात रीढ़ की हड्डी बनी। रीढ़ की हड्डी बनने के साथ वो एक मछली में बदला और मछली में बदलने के साथ वो उभयचरी में आया। और जरा पीछे दी हुई इस इमेज को ध्यान से देखिए, ये इमेज बता रही है कि इवोल्यूशन के क्रम में ये कहीं पहले जो है एक उभयचरी था प्रॉपर, और उसके पहले ये एक फिश था। फिर धीरे-धीरे करके ये जो जीव है ये आकार में बड़ा होता गया और इसके बाद ही डायनासोर्स का इवोल्यूशन हुआ। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि ये सारे जीव उद्विकास के क्रम में अंततः डायनासोर में बदले थे, पर इस काल का सबसे बड़ा जीव तो यही था जिसके साक्ष्य हमें मिले हैं। नो डाउट के ये हमें अर्थ के जियोलॉजिकल हिस्ट्री को और बेहतर तरीके से समझने में सहायक होंगे। साथ ही आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी जरूरी है अगर आप आईएएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं।
अगर आप तैयारी कर रहे हैं और ये चाहते हैं कि आपका अटेम्प्ट वेस्ट ना जाए और आप एक ऐसे मैनर में पढ़ाई करें जिससे ना केवल आपका प्री निकले, आपका मेंस क्वालिफाई हो, आप इंटरव्यू तक जाएं, तो वेलकम, आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। अपॉर्चुनिटी है हमारे साथ अपनी तैयारी को पूरा करने की। अगर आप तैयारी करना चाहते हैं, हमारे P2I बैचेस में आप एडमिशन ले सकते हैं। P2I अर्थात प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की आपकी तैयारी करने वाले ये बैचेस हैं। याद रखिए कि ये बैचेस स्टार्ट होने वाले हैं, इनमें क्लासेस बेसिकली 8 जुलाई से, यानी कि ये तारीख बेहद पास है। आपको करना यह है कि जो मेंशन डेट है अर्थात 8 जुलाई के पहले इन बैचेस में एनरोल कर लेना है। लेकिन इस बात का ध्यान रखिए कि ये जो कॉस्ट आपको शो हो रही है या फिर StudyIQ के जिन भी प्रीमियम बैचेस का आप पार्ट बनते हैं, आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि आपको एक्स्ट्रा कॉस्ट ना पे करना पड़े। इसके लिए यूज करना है ए के लाइव कोड का। तो आप कोशिश करें कि आप इस कोड के माध्यम से ही बैचेस का पार्ट बने, जिससे आपका कॉस्ट मिनिमम आपको मिल सके। देखिए, यह आपका निर्णय होगा, लेकिन आपकी सफलता के लिए मैं दावे के साथ कह सकता हूं महत्वपूर्ण होने वाला है। इस उम्मीद के साथ कि आने वाले समय में मैं आप सभी सीरियस आईएएस एस्पिरेंट्स को इन बैचेस में देखने वाला हूं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.